साहरगार थाना छेतर के किरवा गाऊं के एणे एट 104 सरक किनारे से 12 चका ट्रक की चोड़ी होने का मामला प्रकास में आया है जिसको लेकर ट्रक मालिक किरवा निवासी उमेश यादव ने साहरगार थाना में मामला दर्ज कराया है दर्ज मामला वजानकारी के मुताविक बीते 6 अप्रेल को रात करीब 11 बजे टरक मालिक के रवा चौक पर सरक किनारे टरक खरी कर घर चला गया जिसका नमबर बी आर जीरो सिक्स जीडी पांच हजार आच सब बानवे हैं सुबह जब टरक मालिक चौक पर आया तो टरक गायर था काफी खोजबीन करने के बाव जूर टरक का कहीं कोई पता नहीं चला टरक मालिक उमेस यादों ने बताया कि टरक रात के करीब 12 बजे के आसपास चोड़ी हुआ है बगल के कई दुकानों में लगे CCTV फुटेज को खंगालने के बाद पता चला की एक कार सवार ब्यक्ती आया और टरक के दरवाजे का लौक तोर कर अंदर गुसा फिर टरक को लेकर गंगौर की तरफ चला गया जिसका कार एसकौट करते हुए देखा गया है बहराल पुलिस मामले की जांच की बात बता रही है लेकिन यह सवाल उठता है कि आखी इलाके में एक बरी टरक का चोड़ी कैसे हुआ क्या पुलिस गस्त नहीं कर रही थी साहर घाट के अलावे हरलाकी छितर की पुलिस वो एससीबी को रात में गुजरते टरक पर नजर नहीं परी महस साहर घाट थाना से चंद कदमों की दूरी पर टरक का चोड़ी होना पुलिस की ड्यूटी पर बहुत बड़ा सवाल या निसान लगा रहा है अब देखना होगा कि आखिर टरक ब्रामद होता है अत्वा चोड़ी का मामला दर्ज होकर फाइल में ही बंद हो जाता है इलाके के लोग चोड़ी की घटना किसे सदमी में है इस बाबत थाना ध्यक्च विजय कुमार पासमान ने कहा कि मामले की जात चल रही है टेक्निकल सेल की मदर्थ ली जा रही है जल्द वहान को ब्रामात कर मामले में खुलासा किया जायेगा अब कर दार चे तारीक रात में और एक सारे गारा बजे घर चले गए खाना खाकर के सो गये जब सुबह छे बजे आए तो गारी चोड़ी मिला तो फिर खोजबीन किया खोजबीन के बाद थाना पर गये बड़ावाव बोला है कि हम सारा सारा रात वहीं चोपड़ है कोई पर फार यार तारीक किया आठ को किया है अब कि किसी पर सक भी है आपको अभी तक कोई किसी पर सक नहीं है कि पुलिस क्या कर रही है कि हम अपना वर्तियां में लगे हुए हैं कि करवा चोक्षरी गारी चोरी हुआ है कि क्या नम हो आपका अप हमारे मदुबने न्यूस को फेज़ूक पर देख रहे हैं तो पेच को लाइक करें यूटूब से देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बैल आइकन को दबाना ना भूए